हलो मैं प्रदीप, आज हम सेखने वाले हैं bubble paper से craft तो यहां लिया एंदे craft paper, sponge, आप brush भी यूज़े कर सकते हो यहां लिया एंदे googly eyes, acrylic color, black or white उसे के साथ मैं लिया है scissor, ice cream stick तो सबसे पहले बबल पेपर के उपर हम एक शीप का जो बॉडी होता है उसका एक डिजैन बना के लेंगे यहां मैंने यूज किया है यह ब्लैक स्केज पेन अब मारकर भी उज़ कर सकते हो और इसे हम कट कर देंगे इसे सीजर से हम जो ब्लैक स्केज पेन से हमने बॉडर बनाई है वह हम उसे कट कर देंगे यहां कट करने के बाद हमें जिसे क्लाउड का शेप होता है उससे इसे यहां एक पैटन मिल जाएगा नेक्स्ट हम क्या करेंगे इसके उपर एक्रेलिक कलर से कलर करेंगे तो सबसे पहले मैंने यहां लिया है वाइट एक्रेलिक कलर पैलेट में हम कलर निकल के लेंगे यहां ब्रोस से भी कलर कर सकते हो यहां मैंने स्पंज उस किया है अब देख सकते हो और इसे हम जो बबल वाला से उस साइड है यहां कलर करेंगे इसे सूखने के लिए रख देता है नेक्स्ट हम क्या करेंगे यहां जो मैंने क्राप पेपर लिया है उसके उपर उसका फेस बना देंगे जो क्राप बना रहे हम यहां हम बना रहे हैं शिप तो यहां इस तरीके से मैंने दोस के दो इयर्स और माउथ बना रहा हूँ इसे भी हम सिजर से कट कर देंगे यह कटिंग हो गया है इसके उपर हम गुगलिया इसको पेस्ट कर देंगे आप्पर हम इस्क्रीम स्टीके रहे हैं इसक्रीम इसे कर देंगे आप्पर कर देंगे और आप्पर देंगे नेक्स्ट हम आइस क्रीम स्टिक को सेंटर से कट करेंगे और उसको ब्लैक कलर लगाएंगे यह हमारा लेक का काम करेगा यहाम इन्य अक्रेलिक कलर का ही उज़ किया है इसे भी हम सुखने के लिए रख देता है हमें लेक्स इसका फेस और इसका जो बॉड़ी है वो मिल गए है अभी इसे हम अपना जो कोई भी क्राप पेपर यहां मैंने रेड पेपर लिया है उसके उपर इसे पेस्ट कर देंगे बहुत इजी है या फेविकॉल से इजीली पेस्ट हो जाता ही है तो इस तरीके से मैंने यहां रख दिया है इसे थोड़ा सा हिलक्याद से प्रेस करेंगे कि नेक्स्ट इसके नीचे जो लेक से वह लगा देंगे हम और बाद में इसका फेस तो आप यह देख सकते हो यह क्राफ्ट हम यह दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है और इसे हम फ्रेम कर सकते हैं डेकोरेट कर सकते हो ग्रेटिंग कर सकते हो यह दिखने में बहुत अट्रेक्टिव लगता है और इससे न्यू न्यूज आड़ेस से भी आप बना सकते हो तो आपको भी बनाना है और मुझे वहाटसाप ग्रूप के उपर बेस देना है थैंक्यू